दबंगों ने जहरीला दवा डालकर मेहनत से लगाई गई धान की फसल को बर्बाद कर दिया। मामला सिल्ली थाना क्षेत्र के हाजाम गांव का बताया जा रहा है। यहां के एक ही गांव के छह किसानों की 10 एकड़ में लगी धान की फसल के ऊपर अज्ञात बदमाशों ने जहरीली दवाई डालकर छिड़काव कर दिया, जिसके कारण करीब 70% धान की फसल झुलस गई। पीड़ित किसान भारती देवी, सत्यनारायण हजाम, हाराधन हजाम एवं रामदुलाल हजाम, हरिराम कुमार, नित्यानंद मांझी, इन सभी पीड़ित किसानों ने धान की फसल खराब होने पर कृषि विभाग के उच्च अधिकारियों सहित सरकार प्रशासन से मुआवजे की मांग की है। किसानों ने इसकी जानकारी सिल्ली थाना में भी लिखित आवेदन कर दी है, लेकिन अभी तक अज्ञात बदमाशों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई है, जिससे पुलिस प्रशासन के खिलाफ किसानों ने नाराजगी जताई है। संतोष मेहता की रिपोर्ट।
धान में दवा डाल दिया है बीन में।
कौन डाला हुआ है, कुछ जानकारी है इसका?
जानकारी रात को डाला कैसे जाने उसका।
कौन डाल रहा है इसे किसी को कोई मालूम नहीं है।
हाँ पता नहीं है लेकिन कहने का मतलब अभी जो डाल रहा था एक ही आदमी होगा तब ना सबको डाल रहा है।
आप ही के गांव का किसानों का खेत में डाला जा रहा है क्या?
हाँ बस हम ही लोग का।
कितना कितना में आप ही बीज बोए थे?
हमारा पाँच छः किलो धान का है।
सब में डाल दिया है, सब मर गया।
सब में डाल दिया। मर गया वो खेत उसी जगह खाली है।
तो इसको लेकर के आपका
दो साल पहले फिर डाला था उसमें कम से कम तो तीस हज़ार रुपया का नुकसान करा दिया था। ऐसे लगा के सुबह हम बीन कर दिए थे मैंने बनिहार और कम से पच्चीस तीस गो और सब ख़त्म हो गया एक ही रोज़ में।
तो दो साल पहले जब डाला गया तो आप कहीं किसी को जानकारी नहीं दिए थे?
जानकारी दिए थे तो तो राजा घर का मतलब कहने का मतलब खेत तो वही लोग का है तो वो लोग भी सपोर्ट था लेकिन बोला कुछ नहीं
कोई उस, उस समय भी कुछ कार्रवाई नहीं हुआ और इस बार भी आप लोग के खेत में डाला गया है।
कुछ करवाई नहीं हुआ। हाँ।
क्या चाहते हैं आप सभी किसान भाई?
अब देखिए कुछ तो उसका ये चाहिए मुआवजा।
और जो जहर डाला उसको भी आना चाहिए कुछ।
उसको कुछ देखभाल होना चाहिए कैसे कौन डाल रहा है क्या कर रहा है इंक्वायरी में आना चाहिए।
क्या नाम हुआ आपका?
दिनेश प्रजापति हजाम के।
कहाँ के रहने वाले हैं?
हम एक ठो छोटा किसान है, हम किसी से लोन लिए थे, प्राइवेट लोन, कर्जा में तीस हज़ार रुपया देता है, उन लोग से लिए हैं।
कर्जा में।
और लेके हम कर्जा लेके हम खेती में अपना बीन उन लेके बीन किए थे और हम इसमें ट्रैक्टर से जुताई करवा के हम इसमें खेत धान लगवाए थे। और कोई रात को आके यहाँ पर जहर डाल दिया है मेरा खेत में, दो खेत में नौ किलो धान था, हाइब्रिड धान था, हमारा दोनों खेत ख़त्म हो गया। अब मेरा छोटा छोटा बच्चा है, मतलब दो गो, अब हम लोग को पढ़ाएंगे कि खिलाएंगे, अब तो हमको कुछ समझ में नहीं आया कि कर्जा सोचेंगे। और इसका पहले दो गो यहाँ पर और किसान का खेत में भी बिहन में डाला गया था, हम ही का गांव का हजाम का ही।
आप ही का गांव का किसान
और एक ठो मेरा मामी बोल के है रिश्ते में, रानी, उसका कोई नहीं है, एक लेडीज़ है, विधवा है, एक लेडीज़ है, उसका शादी देने का, उसका भी खेत में ही किया गया था, उसका भी खेत में जहर डाल दिया गया था।
विधवा है।
वो लोग गया था थाना, लेकिन थाना प्रभारी उसका कोई एक्शन नहीं लिया। अगर एक्शन लेता तो मेरा अभी ये नौबत नहीं आता, कम से कम मेरा वाला कम से कम बचता।
तो थाना प्रभारी क्या बोला था उन लोगों को?
उन लोगों को बोला था कि देखेंगे, और कुछ नहीं हुआ। लिखित दिया था वो लोग जाके, चार पांच आदमी गया था वो लोग, वो लोग चार पांच आदमी का उस समय डाला गया था।
तो किसानों का खेत में जो भी जहर डाल रहा है तो उसका कुछ है आप लोग का कि भनक भी है कि कौन कर रहा है ऐसा?
नहीं, ऐसा ऐसा नहीं है, ऐसा रहने से तो हम लोग खुद कानून कार्रवाई कर लेते, लेकिन नहीं है। रात को डालता है, कौन देखने आता है खेत को? तो कोई सब्जी नहीं है कि हम लोग डेली आके देख के इसको बढ़ाएंगे खेत को।
तो ये भी बात सामने आती है कि आपका खेत, धान का खेत में गरीब किसान आप हैं, क्यों डालेगा कोई जहर इसमें?
यही तो समझ में नहीं आ रहा है सर, इसे काहे के लिए डाल रहा है, क्या दुश्मनी है उसका।
आप ही का गांव का किसान का खेत में डाला जा रहा है।
हाँ, हम ही का किसान का खेत में डाला गया था। उस दिन कुछ दिन का पहले बिहन में डाल दिया था, तो मेरा रोपल के बाद डाला है, मेरा खेत यहाँ पूरा हरियाली हो गया था, इसमें डाला है दोनों में।
अच्छा, आपका गांव का मुखिया के पास गए थे?
हाँ, मुखिया जी थे।
तो मुखिया जी क्या बोले आपको?
मुखिया जी क्या बोलेंगे, मुखिया जी आए थे, देखे खेत उत, बोला ठीक है, क्या करेंगे बोलिए, उनको प्रभारी को खबर करेंगे, खबर करता है तो कोई यहाँ कानून कार्रवाई नहीं होता है।
क्या चाहते हैं आप लोग अभी फिलहाल?
फिलहाल देखिए अभी सरकार क्या बोलेंगे इसमें, हम लोग वो बीच मुआवजा दे दिया जाए, हमारा लोन जो है उसको कम से कम कर्जा कर्जा तो कम से कम हमारा कम से कम ही हो जाएगा। उसके बाद बाल बच्चा को जो धीरे से हम पोसेंगे पोसेंगे ही, पोसना पड़ेगा ही वो तो। तकलीफ।
खेती के साथ क्या करते हैं आप? और सिर्फ सिर्फ खेती ही आपका भरण पोषण का ही एक साधन है।
खेती के साथ कुछ नहीं है, खेती है भरण पोषण का सिर्फ यही साधन है।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम है नित्यानंद माझी, हजाम।
कहाँ के रहने वाले हैं? मुखिया जी, आपके गांव के किसान बोल रहे हैं कि इनके धान लगाए थे बड़ी मेहनत से, तो इनके खेतों में कोई जहर डाल दिया है, क्या है पूरा मामला?
बात तो सही है। इसके आगे भी चार पांच किसानों का बीजा में जहर डाला गया था, उसमें भी उस समय भी हमको खबर किया था वो लोग, हम देखने भी आए थे। और एक परसों हमको नेता ही बोला कि ऐसा ऐसा हुआ है, तो उसमें भी हम देखने आए तो वास्तविक में है कि जहर दिया हुआ है। और आगे भी हम लोग वो लोग बोल रहा था कि थाना में लिखित शिकायत किया गया है और उसमें अभी तक तो कोई कार्रवाई भी नहीं हुआ है, न थानेदार देखने भी आए हैं। यही हम लोग का अफसोस है कि अगर नहीं होता है तो हम लोग का किसान का बहुत स्थिति खराब होगा। और यहाँ तो हम लोग अधिकतर तो यहाँ किसानी आदमी रहते हैं और इसी से हम लोग का जीना जो है इसी से इसी से चलता है।
रोजी रोटी इसी से होता है।
बाल बच्चा को पढ़ाना भी इसी से, खेती से हम लोग निर्भर करते हैं। ऐसा नौबत होगा तो हम लोग का स्थिति तो बहुत ख़राब होने जाएगा होने जाएगा।
तो अगर थाना, जैसे कि आपने बोला कि थाना गए थे पहले जो किसान का खेत में डाला गया था, तो थाना प्रभारी की तरफ से क्या बोला गया था उस समय?
हम्म हम्म। कहाँ नहीं आया इंक्वायरी में तो उनको आना चाहिए।
नहीं है,
नहीं आया, लिखित शिकायत दिया गया था।
पहले अगर एक्शन लेते तो इनका खेत में अभी।
इनका खेत में ऐसा नहीं है तो
तो आप इस पंचायत के मुखिया हैं और आप जिस गांव से बिलोंग करते हैं उसी गांव के किसानों को खेतों में ऐसा जहर डाला जा रहा है, तो क्या लगता है कि किनका हाथ होगा इसमें?
हाँ।
कुछ अनुभव आपको?
देखिए, वो तो रात का बात है, किसको बोलेंगे कि फलना है तो उसका है, तो नहीं बोल पाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। सब किसान हैं, जितना भी हजाम में रहते हैं सब किसान परिवार से आते हैं और जो भी किया है किसाने किया है, दूसरा आदमी बाहर का तो नहीं किया होगा।
तो आपके तरफ से क्या प्रयास रहेगा कि इन किसान भाइयों को क्या?
देखिए, इनका बोलने का मेरा यही है कि इसका सरकार की तरफ उचित मुआवजा मिले और उसी इसका बाल बच्चा का भरण पोषण होगा। जो बोलता है कि हम लोन से लिए हैं उसका भी कर्जा मुक्त होगा।
हम्म।
हम यही आपके माध्यम से बोल रहे हैं कि इसका कुछ मुआवजा दिया जाए।